हाय दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं CLUCHT PLET के बारे में कि CT 100, PLETINA 100, PLETINA 110, CT 110 में लगने वाले CLUCHT PLET के बारे में कि किस पार्ट नंबर का CLUCHT PLET लगता है, कैसा दिखता है। ठीक है दोस्तों, तो आइए शुरू करते हैं हम आप PLETINA 110 और CT 110 में और CT 100 और PLETINA 100 में दो मॉडल के CLUCHT PLET कंपनी द्वारा लग के आ रहे हैं BS6 में। तो आइए जान लेते हैं दोनों के बारे में कि कौन से कौन से पार्ट नंबर का लग रहा है। तो देखिए, ये दो तरह का आपके पास सामने CLUCHT PLET रखा हुआ है, आप देख सकते हैं दोनों अलग-अलग दिख रहा है। तो दोनों का पार्ट नंबर जानते हैं और दोनों का असेंबली के बारे में जानते हैं। ठीक है दोस्तों, तो आइए हम शुरू करते हैं। पहले CLUCHT PLET देखते हैं। देखिए, एक CLUCHT PLET है छत्तीस जे जेड जीरो एक सौ अंठानवे, जिसका एम आर पी है चार सौ ग्यारह रुपये। ठीक है, और ये इस तरह दिखता है, देखिए ये इस मॉडल का। और एक है छत्तीस पी एफ डबल जीरो छियासी, इसका एम आर पी है पाँच सौ अड़तीस रुपये। और देखिए इस तरह का ये दिखता है। तो ये दोनों को हम चेक करते हैं खोल के असेंबली सहित। तो पहले हम शुरू करेंगे छत्तीस पी एफ डबल जीरो छियासी, इसके साथ असेंबली में क्या-क्या लगता है, क्या-क्या पार्ट नंबर है, और उसको ओपन करके हम चेक करेंगे। ठीक है दोस्तों, देखिए ये छत्तीस पी एफ डबल जीरो छियासी का असेंबली है। तो इसको CLUCHT PLET को चेक करते हैं हम खोल के कि किस तरह दिखता है और कैसे पहचानेंगे कि इसमें कौन सा लगाना चाहिए। ये देखिए, ये CLUCHT PLET, इसमें चार CLUCHT PLET लगता है। देखिए आपके सामने अभी पैक खोले हैं, ती-, एक दो तीन चार। ठीक है, और देखिए इस पर मैकिनो लिखा है, आप ध्यान से देखेंगे इसमें देखिए लिखा मैकिनो। ये एक वेंडर है जो बजाज कंपनी को CLUCHT PLET सप्लाई करता है। तो आप देख लीजिए यहाँ पे भी लिखा है, एक CLUCHT PLET के सभी भाग पे लिखा मिलेगा, सभी CLUCHT PLET पे घुमा फिरा के देखेंगे तो दिखेगा। देखिए यहाँ भी लिखा है मैकिनो। ठीक है, तो ये CLUCHT PLET जो मैकिनो लिखा है, जिसमें जो लगा रहेगा सेम वही पार्ट नंबर का लगेगा, वही CLUCHT PLET लगेगा, नहीं तो यह CLUCHT PLET काम नहीं करेगा, लगा देंगे स्लिप करने लगेगा, बिल्कुल पिकअप नहीं लेगा। ठीक है, तो ये आपका CLUCHT PLET हो गया। देखिए चार CLUCHT PLET इसमें लगता है। और इसमें देखिए presar plet लगता है, तीन presar plet लगेगा। इसका पार्ट नंबर देखिए छत्तीस पी एफ डबल जीरो सत्तासी। ठीक है, छत्तीस पी एफ डबल जीरो सत्तासी ये CLUCHT PLET का साथ लगता है presar plet.
ये देखिए तीन प्रेशर प्लेट लगेगा, देखिए, और जिसमें जो पार्ट नंबर का लगा रहेगा सेम वही लगेगा। ये देखिए अभी हम मैकिनो वाले का असेंबली दिखा रहे हैं, ये तीन प्रेशर प्लेट लगता है इसमें। देखिए प्रेशर प्लेट पे तो फिलहाल फिलहाल नाम नहीं लिखा है, लेकिन पार्ट नंबर ध्यान दीजिएगा छत्तीस पी एफ डबल जीरो सत्तासी, ठीक है। ये प्रेशर प्लेट हो गया आपका। अब देखिए हब क्लच व्हील क्लच, ये देखिए ये दोनों का पार्ट नंबर देख लीजिए, पी एफ पचपन चौदह छब्बीस, ये हब क्लच है, इसका एम आर पी एक सौ छिहत्तर रुपये, ठीक है। और ये प्रेशर प्लेट प्लेट प्रेशर है, इसको व्हील क्लच भी बोलते हैं, पी एफ पचपन चौदह अट्ठाईस, एक सौ तिरालीस रुपये एम आर पी है। तो इसको खोल के चेक करते हैं। ये देखिए यहाँ पे देखिए, यहाँ पे लिखा मिलेगा, यहाँ पे मैकिनो, देखिए यहाँ पे देखिए लिखा है मैकिनो, सेम जो लगा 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 रहेगा वही सेम लगेगा, ठीक है। देखिए ये आपका हाफ क्लच हो गया, इसे भी देखिए अंदर भी लिखा मिलेगा मैकिनो, यहाँ पे देखिए ध्यान से देखेंगे तो दिखेगा यहाँ पे मैकिनो, ठीक है दोस्तों। तो ये जो पार्ट नंबर का लिखा रहेगा सेम वही पार्ट नंबर लगेगा। प्रेशर प्लेट क्लच प्लेट इस तरह लगता है, एक क्लच प्लेट लगा देंगे, फिर एक प्रेशर प्लेट, फिर एक क्लच प्लेट, फिर एक प्रेशर प्लेट, फिर एक क्लच प्लेट, फिर एक प्रेशर प्लेट, फिर एक क्लच प्लेट, फिर ये आपका ये असेंबली इसमें डालकर पैक कर देंगे, ठीक है। इसमें जो प्लेट इस पर लगता है, नट बोल्ट स्प्रिंग लगेगा, वो पुराना वाला ही काम करता है, वो सब ख़राब होने वाली चीज़ें नहीं है, ठीक है। आपका clutch plate, pressure plate, hub clutch, यही चार ही चीज़ ख़राब होती हैं, ठीक है। ये हो गया मैकिनो का क्लच असेंबली। तो एक और मॉडल का लगता है, उसको भी, उसके बारे में भी चेक करते हैं, जानते हैं। देखिए एक दूसरा मॉडल लगता है ये छत्तीस जे जेड जीरो एक सौ अंठानवे, ये देखिए छत्तीस जे जेड जीरो एक सौ अंठानवे, ठीक है। और ये दोनों जो क्लच प्लेट बता रहे हैं, CT 110, CT 100, प्लेटिना 100 सीसी और प्लेटिना 110, दोनों मॉडल में लगता है, ठीक है दोस्तों। इस बात को आप ध्यान देंगे। देखिए इसमें भी चार क्लच प्लेट लगता है, देखिए ये चार क्लच प्लेट है। इस पर फिलहाल तो वेंडर का नाम नहीं लिखा है, लेकिन अब एक मॉडल के हिसाब से दोनों को समझ लेंगे कि दोनों का अलग-अलग तरह से दिखता है। देखिए ये इस तरह दिखता है और ये इस तरह दिखता है, तो जिसमें जो निकालेंगे तो क्लियर हो जाता है उसी समय कि हाँ किसमें कौन सा मॉडल का लगा है, तो वही लगाइएगा, नहीं तो फिर अन्यथा क्लच प्लेट आपका काम नहीं करेगा सही से, फिर आप परेशान रहेंगे। तो आपके सामने पार्ट नंबर बता देते हैं, जो सेम पार्ट नंबर देख के क्लियर कर लीजिएगा। जो ये वाला है वाइट वाला, इसका छत्तीस जे जेड जीरो एक सौ अंठानवे क्लच प्लेट का पार्ट नंबर है, ठीक है। और इसके साथ देखिए हब क्लच व्हील क्लच लगता है, उसको भी देख लेते हैं। ये देखिए पी एफ पचपन चौदह तैंतीस, एक सौ नवासी रुपये हब क्लच। ये देखिए हब क्लच है, इसमें देखिए बजाज लिखा मिलेगा और ये इसका डिज़ाइन अलग होता है, ठीक है। इसका देखिए मैकिनो वाले का डिज़ाइन ये होता है, इसका डिज़ाइन ये होता है, ठीक है। तो आप इस तरह भी पहचानिएगा। अब पार्ट नहीं मिल रहे हैं, दिक्कत हो रही है, तो पार्ट पुराना लेकर ही सर्विस सेंटर में जाएं, ताकि उसको पार्ट नंबर बताएंगे तो आपको मिल जाएगा बिल्कुल आसानी से। और देखिए व्हील क्लच है, ये व्हील क्लच देखिए इसका पार्ट नंबर ये है पी एफ पचपन चौदह छत्तीस व्हील क्लच, एक सौ चालीस रुपये दाम है इसका, ठीक है। ये देखिए हो गया आपका, ये हो गया आपका clutch plate, wheel clutch, hub clutch, ठीक है। तो आइए अब असेंबली इसका देख लेते हैं कि किस पार्ट नंबर का असेंबली इसमें लगता है। ये देखिए पी एफ पचपन चौदह बत्तीस, एक हज़ार उन्नीस रुपये का है। इस असेंबली को खोल के चेक करते हैं। ये देखिए ये असेंबली देखिए चार क्लच प्लेट लगा हुआ है, एक दो तीन चार, ठीक है। ये क्लच प्लेट असेंबली है जो पूरा बस आपको निकालना है, उसमें से उसमें से निकाल के लगा देना है, ठीक है। पुराना वाला निकाल देना है और नया वाला लगा देना है। तो ये आप क्या हो गया, PLETINA 110, PLETINA 100 CC, CT 100, CT 110 में लगने वाले क्लच प्लेट और क्लच प्लेट असेंबली, पूरा हब क्लच व्हील क्लच के साथ, ठीक है दोस्तों।
तो जिसमें जो पार्ट नंबर रहेगा सेम वही पार्ट नंबर ही लगेगा, इस बात का आप ध्यान देंगे, अन्यथा आपका जो है क्लच प्लेट में दिक्कत बनी रहेगी। तो जो सेम लगा देंगे तो हमेशा के लिए आपकी समस्या दूर हो जाएगी। ठीक है दोस्तों, तो ये हो गया आपका बी एस सिक्स में लगने वाले क्लच प्लेट और क्लच प्लेट असेंबली के बारे में। ठीक है दोस्तों, तो फिर किसी वीडियो में, अगले वीडियो में मिलेंगे। तब तक के लिए आप मेरे चैनल को शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए, कमेंट करिए। फिर अगले वीडियो में मिलेंगे दोस्तों। जय हिंद, जय भारत।